संजे लीला भनसाली और आलिया भट ने पैसो के लालच के कारण एक परिवार का जीना मुश्किल कर दिया है यह परिवार सदमे में है और बार-बार घर बदल के जीना पड़ रहा है इस परिवार को समाद से छिपने की स्थिति में डाल दिया है संजे लीला भनसाली ने इस परिवार को जिस चक्स पर फक्र था जिसके कहानिया इंस्पिरेशन के रूप में ये सुनते सुनाते थे आज उसी को संजे लीला भनसाली ने बदनाम कर दिया है मैं बात कर रही हूँ गंगुबाई काठ्यावाडी की फैमली की गंगुबाई ने 1949 में चार बच्चों को अडॉप्ट किया था अब उनका परिवार 20 लोगों का है ये परिवार इसी लिए जाना जाता है क्योंकि इसे ऐसे शक्स ने अडॉप्ट किया है जो एक सोशल वरकर थी जिन्होंने समाज के लिए और महिलाओं के लिए बहुत कुछ किया लेकिन उसी गंगुबाई काठ्यावाडी को संजेलीला भंसाली ने फिल्म गंगुबाई में एक प्रोस्टिट्यूट के रूप में दिखाया जो देखकर पूरा परिवार सद्मे में है परिवार का कहना है कि हम एक बहुत चोटे एरिया से आते हैं और हमारे समाज में ऐसा है कि किसी की अगर इज़त खराब होती है तो लोग तरह-तरह की बाते करते हैं अब गंगुबाई काठियावाडी के बच्चे जिनने समाज जो है एक सोशल अक्टिविस्ट की रूप में जानता था उनकी मदर एक सोशल अक्टिविस्ट थी उसे संजे लीला भनसाली ने जब से प्रोस्टिटूट बताया है तब से गंगुबाई के इनी बच्चो को लोग son of bitch कह रहे हैं गंगुबाई की फैमिली ने कौच में संजे लीला भनसाली की इस फिल्म पर रोग की भी डिमान की तो संजे लीला भनसाली और उनकी तरफ से कहा गया कि आप सबसे पहले तो ये प्रूफ करो कि आप उनके बच्चे हो अब बच्चो का कहना है कि जस वक्त उन्होंने हमें अडॉप्ट किया था तब अडॉप्शन को लेकर कुछ रूल्स ही नहीं थे इसलिए उनके पास कोई कागजात ही नहीं है ऐसे में वो अपनी मा की इज़त बचाए तो बचाए कैसे गंगुराओ का बेटा बाबुराओ जी शा का कहना है कि मेरी मदर एक सोशल अक्टिविस्ट थी आक्टिविस्ट के रूप में जानते थे लेकिन जब से ट्रेलर रिलीज हुआ है तब से परिवार को गालिया और लोगों की बाते सुननी पड़ रही है लेकिन संजे लीला भनसाली ने तो हमारी मा को ही वैश्या के रूप में दिखा दिया है